बात करते हैं दूसरे पार्ट से। यहाँ पर आज है प्रमुख ऋग्वैदिक देवता। यहाँ पृथ्वी के देवता जो थे वो पृथ्वी, बृहस्पति, अग्नि और सोमदेव। सोम की चर्चा जो है तीसरे सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता थे। ऋग्वेद के नौवें मंडल के सभी मंत्र इनको समर्पित है। उसी तरह आकाश के देवता विष्णु, मित्र, वरुण, पूषण, अश्विन और सूर्य थे। वरुण को समुद्र का देवता तथा ऋत के नियात्मक और नैतिक व्यवस्था के प्रधान कहलाते हैं। ये ऋत संयोगोपा कहलाते थे। पूषण वनस्पति और औषधियों के देवता थे। इनके रथ के बकरे को बकरे खींचते थे। अंतरिक्ष के देवता के रूप में मरुत, पर्जन्य, इंद्र, रुद्र, आपह, वायु था। सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता पुरंदर किलों को तोड़ने वाले विश्व के स्वामी। ऋग्वेद के 250 सूक्त समर्पित है आर्यों के युद्ध के नेता और वर्षा के देवता के रूप में, इंद्र के रूप में। अब आते हैं विराट पुरुष। इसमें मुख से, भुजा से, जंघा से, पैर से जो है उनकी उत्पत्ति के बारे में कहा जाता है। मुख से ब्राह्मण की उत्पत्ति होती है, भुजा से क्षत्रिय की उत्पत्ति है, जांघ से वैश्य की उत्पत्ति है और पैर से शूद्र की उत्पत्ति है। पंचजन इसमें अनु, दुहि, पुरु, यदु और तरवर्तु हैं। और वेद त्रयी में ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद है। संहिता अथर्ववेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद है। वेदांग में शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष कहलाते हैं। अब हम लोग आते हैं ऋग्वैदिक काली नदियाँ। असिक्नी जो कि जिसका आधुनिक नाम है चेनाब, विपाशा जिसका आधुनिक नाम ब्यास है, परुष्णी रावी नदी को कहते हैं, वितस्ता झेलम नदी को कहते हैं, सदानीरा जो है वो गंडक नदी को कहते हैं, सुतिश्री सतलज नदी को कहते हैं, दृष्टदत्ती घग्गर नदी को कहते हैं। जो मंडल है और उसके रचयिताकार कौन से हैं? ऋग्वेद में प्रथम मक्षुद्मा मेधातिथि, द्वितीय गृत्समम, तृतीय विश्वामित्र, चतुर्थ वामदेव, पंचम अग्नि अत्रि, षष्ठम भारद्वाज, सप्तम वशिष्ठ, अष्टम कण्व एवं अंगिरस, नवम सोम देवता और अन्य ऋषि और दसम विमदा इंद्र शची और अन्य। और जैन धर्म के बारे में हम लोग परिचय करते हैं यहाँ पर। जैन धर्म जो उसका संस्कृत संस्कृत में जिन शब्द से बना वो जैन है, जिनका अर्थ होता है विजेता। इसके संस्थापक ऋषभदेव थे और इसके महात्मा जो थे निग्रथ थे और प्रथम तीर्थकार तो ऋषभदेव थे। पार्श्वनाथ जो थे वे तेईसवें तीर्थकर थे। वो काशी के राजा अश्वसेन के पुत्र थे। उनका जन्म वाराणसी में हुआ था और अनुयायियों को चतुर्याम शिक्षा का पालन करने को कहा था। चतुर्याम शिक्षा क्या कहलाता है? वो है सत्य, अहिंसा, अस्तेय और अपिग्रह। सत्य का मतलब सत्य, सदैव सच बोलना, अहिंसा हिंसा से परहेज, अस्तेय चोरी वर्जित और अपिग्रह संपत्ति संग्रहण नहीं करना। उस तरह महावीर स्वामी का जन्म जो था वो पाँच सौ निन्यानवे ईस्वी पूर्व में स्थान कुंडग्राम कुंडलपुर वैशाली में था, जिनके उनके पिता सिद्धार्थ थे जो कि रात ज्ञात्री ऋषियों के संघ के प्रधान थे। माता त्रिशला और विदेह दत्ता थी जो कि वैशाली के लिच्छवी गणराज के प्रमुख चेटक की बहन थी। उनकी पत्नी यशोदा थी जो कुंडनी गोत्र गोत्र की कन्या थी। पुत्री अनुजा और प्रियदर्शना थी और दामाद जमाली था और वास्तविक संस्थापक वो जैन धर्म के थे। उनके ज्ञान की प्राप्ति केवल्य जो थी जम्बी जम्बिका ग्राम के समीप हुआ था, ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे। ज्ञान ज्ञान प्राप्ति के पश्चात महावीर जो थे उनके नए नाम थे केवलिन, अहर्त, जिन और निग्रथ थे। प्रथम शिष्य उनके जमाली थे और चतुर्याम शिक्षा के वे पांचवें व्रत ब्रह्मचर्य को जोड़ा था उन्होंने। यानी कि हम लोग जो चतुर्याम में सत्य, अहिंसा, अस्तेय और अपरिग्रह था, उन्होंने उनमें ब्रह्मचर्य को भी जोड़ दिया था। उनका पुनर्जन्म और कर्मवाद में विश्वास था। उनकी मृत्यु पाँच सौ सत्ताईस ईस्वी पूर्व राजा राजगीर के निकट पावापुरी में हुई थी। इसमें परीक्षा उपयोगी कुछ तत्व है वो इस तरह से है। जैन संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? सुधर्मन। जैन धर्म का विभाजन जो था श्वेतांबर स्थूलभद्र के अनुयायी थे, दिगंबर भद्रबाहु के अनुयायी थे। प्रथम जैन सभा जो थी वो पाटलिपुत्रा में हुई थी, जिसके अध्यक्ष स्थूलभद्र थे। द्वितीय जैन सभा बल्लभी का अध्यक्ष बल्लभी में हुआ था, जिसके अध्यक्ष देवर्गीगण या श्रमाश्रमम थे। जैन साहित्य को कहा जाता आगम सिद्धांत और पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह सर्प था और आजीवक संप्रदाय के संस्थापक मखली गोशाल थे। अब आते हैं हम लोग बौद्ध धर्म के बारे में। चक्र, धर्म चक्र परिवर्तन। पांच ब्राह्मणों को सारनाथ और ऋषि पत्तन और मृगदान में दिया गया प्रथम उपदेश जो है वो महात्मा बुद्ध द्वारा दिया गया था। अब सिद्धार्थ के बारे में जानते हैं, यानी कि महात्मा बुद्ध के बारे में। उनका अन्य नाम महात्मा बुद्ध और गौतम था। उनकी माता महामाया कोलीय थी, पिता शुद्धोधन शाक्य थे। इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व लुम्बिनी में हुआ था। लाल, <clears throat> लालन पालन गौतमी प्रजापति ने किया था। इनका विवाह सोलह वर्ष की आयु में हुआ था। पत्नी जो थी वो यशोधरा थी, जो शाक्य वंश से थी। पुत्र राहुल था और गृह त्याग लगभग उन्नीस वर्ष की आयु में इन्होंने किया था। बिंबिसार इन्होंने दान में दिया था वेलुहन विहार को, प्रसेनजित पुब्बाराम विहार को, लिच्छवी कुटा कुटाग्र विहार को और जेतवन विहार को इन्होंने किया था। इसमें कुछ परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण तथ्य है। चार आर्य सत्य, दुख, दुख समुदय, दुख निरोध, दुख निरोध गामिनी प्रतिपाद, सर्वाधिक प्रचार, कौशल श्रावस्ती, इक्कीस वर्षावास। महात्मा बुद्ध जो थे उन्होंने महापरिनिर्वाण था कुशीनगर में अस्सी वर्ष की आयु में शरीर त्याग किया। अंतिम समय अंतिम वर्षा ऋतु वैशाली में पावा के चंद्र ने शुक्र शुकर मधु खिलाया था, जिसके कारण से इनकी मृत्यु हो गई थी। कुशीनगर में सुभद्र को इन्होंने अंतिम उपदेश दिया था। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य इनसे संबंधित हैं। बुद्ध के वैरागी होने के लिए उत्तरदायी थे चार दृश्यों का क्रम था। उन्होंने सबसे पहले वृद्ध व्यक्ति, बीमार व्यक्ति, मृतक और प्रसन्नचित सन्यासी को देखा। गृह त्याग के बाद सर्वप्रथम मुलाकात जो तो सांख्य दर्शन के आचार्य आलर कलाम से वैशाली के समीप हुई। राजगिरी के निकट इन्होंने रुद्रक रामपुत्र से मुलाकात की। ज्ञान प्राप्ति पैंतीस वर्ष की अवस्था में बैशाखी पूर्णिमा की रात्रि पीपल वृक्ष के नीचे इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। अब इनके, अब यहाँ से कुछ परीक्षा उपयोगी जो महत्वपूर्ण चीज़ है वो देखते हैं। बौद्ध धर्म के अनुयायी दो वर्गों में बटे हुए थे, भिक्षु, भिक्षुनी और उपासक, उपासिकाएं। एशिया का ज्योतिपुंज के नाम से गौतम बुद्ध को कहा जाता है, यानी कि गौतम बुद्ध के जीवन पर आधारित लाइट ऑफ एशिया नामक काव्य पुस्तक के रचयिता है एडविन अर्नाल्ड।
हीनयान का शब्द शाब्दिक अर्थ है निम्न और निम्न मार्ग। महायान का शाब्दिक अर्थ है उत्कृष्ट मार्ग। बुद्ध अपने मत को कहते हैं मध्यमा प्रतिपाद और मध्यम मार्ग। ये अष्टांगिक मार्ग जिसमें प्रज्ञाशील समाधि, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक कर्मात, सम्यक आजीवक, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि है। प्रज्ञा सम्यक वाक और सम्यक व्यायाम है। इनके घटना का जो है जन्म कमल और सांड से, गृह या घोड़े से दर्शाया जाता है। ज्ञान जो है पीपल और बोधि वृक्ष से, निर्वाण जो है पदचिन्ह से और मृत्यु स्तूप से है। त्रिपिटक पाली भाषा में विनय पटिकम, सुत्त पटिकम और अमित पटिकम संघ संबंधित नियम है विनय पटिकम में। सुत्त पटिकम में बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है और अभिधम्म पटिकम में दार्शनिक सिद्धांत है। इसमें शिक्षा के केंद्र बुद्ध के समय में थे नालंदा, जिसको कुमारगुप्त ने बनवाया था, बल्लभी और विक्रमशिला जिसे धर्मपाल ने बनवाया था। कुछ शब्द है जिसके शाब्दिक अर्थ ऐसे होते चैत्य, महापुरुषों के धातु अवशेष सुरक्षित रखने वाली समाधि, विहार, भिक्षुओं का आवास, जिसके नाम पर हमारा बिहार पड़ा है, स्तूप, मृतक की चुनी हुई अस्थियों को रखने का स्थान। आप जाएंगे नालंदा में तो आप देखेंगे बहुत सारे वहाँ पर स्तूप हैं। प्रथम वर्ष, प्रथम यहाँ पर बहुत संगतियाँ जो भी उसके बारे में है। प्रथम संगतियाँ चार सौ, प्रथम संगति चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में स्थान राजगृह था, सप्तपर्णी गुफा के अंदर में, और अध्यक्ष जो थे महाकश्यप और महाकश्यप थे और शासक आजात शत्रु था। द्वितीय संगति जो हुई थी वो तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुई थी, स्थान वैशाली था, बालुकाराम बिहार में। अध्यक्ष सुबुकामी या साबकामी थे, सर्वकामिनी, और इसके साथ साथ काला अशोक थे। तृतीय बौद्ध संगति दो सौ सैंतालीस ईस्वी पूर्व पाटलिपुत्रा में हुई थी, जिसमें मोगल, जिसके अध्यक्ष मोगलीपुत्र तिस्स थे, जिसके शासक अशोक थे। चतुर्थ संगति ईसा के पश्च के प्रथम शताब्दी में हुई थी। शासन कुंडल ग्राम कश्मीर था, अध्यक्ष वसुमित्र थे, उपाध्यक्ष अश्वघोष और कनिष्क थे। और कुछ परीक्षा के दृष्टि से महत्वपूर्ण पॉइंट, बौद्ध धर्म में विभाजन जो हुआ था महासांघिक और सर्वास्तिवादी था। परिवर्तन के पक्ष में नेतृत्वकर्ता के नेतृत्वकर्ता महाकश्यप थे और परिवर्तन के विरोधी जो थे और नेतृत्वकर्ता थे महाकच्छयान। शैव धर्म मुख्य बिंदु इसमें क्या है, शिव के उपासक को शैव कहते हैं। भारत में प्राचीनतम धर्म है। ऋग्वेद में शिव का अन्य नाम रुद्र है। कृषाण कुषाण शासकों के सिक्कों पर शिव, वृषभ और त्रिशूल की आकृति उत्कीर्ण होती है। उदयगिरी गुहालेख में शिव गुफा का निर्माण हुआ था, जिसे चंद्रगुप्त दो के सेनापति वीरसेन के द्वारा उदयपुर की पहाड़ी में किया गया था। कुछ अन्य संबंधित तत्व जो हैं वो देख लेते हैं। चतुर्थ बौद्ध संगति बौद्ध धर्म स्पष्ट रूप से हीनयान और महायान में विभाजित था। शून्यवाद के प्रवर्तक नागार्जुन थे। विज्ञानवाद जो योगाचार और संप्रदाय के संस्थापक मैत्रेयनाथ थे। भावी बुद्ध जो थे वो मैत्रेय थे। रणवा ऋण क्षणवाद के सिद्धांत को बुद्ध ने दिया था।
और भागवत धर्म जो थे उसके मुख्य बिंदु थे प्रवर्तक विष्णुवर्षी वंशी कृष्ण भागवत धर्म और वासुदेव की पूजा की का उल्लेख पाणिनि ने किया था। और भागवत धर्म से संबंधित प्रथम उपलब्ध प्रस्तर स्मारक विदिशा बेसनगर और गरुड़ स्तंभ है और हीलियोडोरस भागवत से और वासुदेव देवदेश से और अपोलोटोडस के सिक्कों में सर्वप्रथम भागवत धर्म के चिन्ह है। शिव मंदिर जो उसमें कंदरिया महादेव मंदिर है, कौशल कैलाश मंदिर है, खजुराहो चंदेल के शासक का है, एलोरा राष्ट्रकूट के समय का निर्मित है, मोरा मथुरा पंचवीरा पाषाण लेकर संकर्ण सवासुदेव प्रद्युम्न सांब और अनिरुद्ध है। और गुप्त नरेश जो है उसमें वैष्णव मत अनुयायी है और गरुड़ जो है गुप्त शासकों के राज चिन्ह है। शैव संप्रदाय में वामन पुराण के अनुसार शैव पशुपति संस्थापक जो है इसके लकुशील है, शिव के अवतार कहे जाते संप्रदाय के अनुयायियों का मान्यता है। कपालिक जो है भैरव शिव के आगमन अवतार है, इसके अनुयायी सुरा के सेवन मांस भक्षण हाथ में नरमुंड रहते हैं। काला मुख जो अतिमार्गी है। अब यहीं पर आते चतुर्व्यूह में संकर्णम बलराम ने वासुदेव रोहिणी से उत्पन्न हुए थे। प्रद्युमन कृष्ण और रुक्मणी के पुत्र थे, अनिरुद्ध प्रद्युमन के पुत्र थे और वासुदेव। अलगाव और दक्षिण भारत में वैष्णव धर्म का प्रसार जो था प्रसार मंडल था और आंडल खान एकमात्र शांतवी था। छठी ईस्वी सतही ईस्वी पूर्व में राजनीतिक दशा के बारे में बात करते हैं। इसमें स्रोत जो थे बौद्ध ग्रंथ उत्तर निताय, जैन धर्म ग्रंथ भागवती चरण सूत्र, पाणिनि का अष्टाध्यायी और महापरिनिर्वाण सूत्र है। इसमें कुछ परीक्षा उपयोगी प्रश्न जो है वो इस तरह से, तथ्य जो है वो इस तरह से है। बुद्ध काल का सबसे बड़ा शक्तिशाली गणराज्य वैशाली था। पुराणों के अनुसार मगध पर शासन करने वाला पहला राजवंश जो था बृहदत्त वंश था। बौद्ध धर्म बौद्ध बौद्ध ग्रंथों के अनुसार मगध का प्रथम प्रतापी शासक बिंबिसार था। काशी का सबसे शक्तिशाली शासक ब्रह्मदत्त था। रामायण कालीन कौशल राज्य की राजधानी अयोध्या थी। प्राचीन श्रावस्ती की नगर विन्यास जो था वो अर्धचंद्राकार था। दो राजधानियों वाले महाजनपद थे कौशल। उत्तर भारत की राजधानी श्रावस्ती, दक्षिणी भारत की राजधानी साकेत थी। मल्ल, पावा और कुशीनगर इनकी राजधानी थी। पांचाल, उत्तरी पांचाल की राजधानी अहिच्छत्रपथ थे। दक्षिणी पांचाल की राजधानी काम्पलिक कंपिल्य थे। अवंती जो उत्तरी अवंती की राजधानी उज्जैनी थी, दक्षिणी अवंती की राजधानी माहिष्मती थी। सिक्के सिक्के का अध्ययन जो था न्यूमिस न्यूमिस्मेटिक्स के भारत के प्राचीनतम सिक्के से छठी सती छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व से मौर्य काल से मध्य प्राप्त हुए थे। आहत सिक्के तथा पंचमार्ग सिक्के थे जो चांदी के निर्मित थे और ठप्पे के निशान इसमें बने हुए थे। अब आते हैं हम लोग मगध साम्राज्य पे। यहाँ पर हर्यक वंश था। बिंबिसार जो था उसका वास्तविक परिचय करवाते। जैन साहित्य में श्रेणिक नाम से था महावंश। पंद्रह वर्ष का मगध नरेश थे। विवाह चेटक लिच्छवी शासक की पुत्री चेलना के साथ इनका विवाह हुआ था। दूसरा विवाह कौशल नरेश के साथ हुआ था। प्रसेनजीत की बहन महाकौशल के साथ हुआ था। भद्र प्रदेश की राजकुमारी क्षेमा के साथ विवाह होता। युद्ध बृहदत्त को परास्त कर अंग को विलय कर लिया था। अजातशत्रु बिंबिसार का पुत्र था। अन्य नाम कुनिक था। प्रसेनजीत की पुत्री वाजिरा से इनका विवाह हुआ था। प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन हुआ था। उदयन अजातशत्रु का पुत्र था जिसने पाटलिपुत्र की स्थापना की थी और मगध साम्राज्य की राजधानी को राजगिरी से पाटलिपुत्र में स्थानांतरित किया था।
अब आते हैं हम लोग शिशुनाग वंश में। शिशुनाग वंश के संस्थापक का उनका परिचय। महा महावंश टीका लिच्छवी के राजा की थी, वैश्य पत्नी वैश्या पत्नी से उत्पन्न थी, पुराण क्षत्रिय उत्पत्ति थी, अवंती की विजय, मगध साम्राज्य की सीमा मालवा तक थी, वत्स पर अधिकार था, गिरिव्रज के अतिरिक्त वैशाली नगर दूसरी राजधानी थी। काला अशोक जो था वो शिशुनाग का पुत्र था, जो उसका पुराणों में जिसका नाम काकवर्ण है और प्राचीन राजधानी पुनः पाटलिपुत्रा स्थानांतरित किया था। इसके समय, इसी के समय में द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन हुआ था। नंदवंश महापद्मनंद नंदवंश का संस्थापक था। इसका अन्य नाम महाबोधि वंश में उग्रसेन के नाम से है, कली का अंश है और सर्वसत्रात्मक सभी क्षत्रियों का नाश करने वाला था। इसे दूसरे परशुराम का अवतार कहा जाता है। इसके अन्य तथ्य एक छत्र शासन का की स्थापना एक राट की उपाधि इसने ली थी। इसने कलिंग विजय की थी। स्रोत, इसके स्रोत जो है खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख से मिलते हैं और इसके मित्र पाणिनि थे। धनानंद नंदवंश का अंतिम राजा था। अग्रमीज उग्रसेन का पुत्र था। इसका स्रोत यूनानी लेखक के किताब से मिलती है। सिकंदर का ये समकालीन था धनानंद। इसके सेनापति का नाम भद्रशाल था। चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा इसकी हत्या कर दी जाती है और जैन अमात्य सटकाल और स्थूल भद्र था। विदेशी आक्रमण ईरानी दारा प्रथम यूनानी सिकंदर। यूनानी आक्रमण स्रोत बहस्तून अभिलेख। दारा प्रथम के साम्राज्य के तेईस प्रांतों का उल्लेख है, जिसमें हेरोडोटस का विवरण है। भारत में दारा के साम्राज्य का बीसवां प्रांत था, जिसमें कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। पारसिक संपर्क के परिणाम स्वरूप भारत के पश्चिमोत्तर प्रदेशों में नई लिपि का जन्म हुआ था, उसको खरोष्टी लिपि कहते हैं। अर्थ जरन सिक्स का राजवैद्य था टेसियस। मैसिडोनिया के क्षत्रप फिलिप द्वितीय का पुत्र था सिकंदर। सीमांत गणराज्य अश्वाक की राजधानी मस्सक थी। गुरु पौरस का राज्य बसा हुआ था झेलम और चेनाब के मध्य। पोरस सिकंदर से पराजित हुआ था झेलम नदी के तट पर। सिकंदर धनानंद का समकालीन था, जो कि हमाखनी साम्राज्य का को ध्वस्त किया था। निकोलिया बोफेफला राज्यों की नगरों की स्थापना की थी। तीन सौ तेईस ईस्वी में इसकी मृत्यु हो गई थी। अब हम लोग आते हैं मौर्य वंश के ऊपर पर। चंद्रगुप्त मौर्य जो था इसका इसके भारतीय स्रोत थे। मौर्य राजवंश का संस्थापक था चंद्रगुप्त मौर्य। भारत का सर्वप्रथम राजनीतिक रूप से एकबद्ध किया था। नंदराज का पुत्र था वृषण और कुलहीन और विशाख दत्तकृत मुद्रा राक्षस के अनुसार ये ये नंदराज का पुत्र था। राजकुल की संबंधित बौद्ध ग्रंथ महाबोधि के अनुसार, महाबोधि वंश के अनुसार, शूद्र उत्पत्ति बृहत कथा मंजरी तथा कथा रथ सागर के अनुसार, ये क्या है अलग अलग किताबों के अनुसार इसके स्रोत जो है वो चंद्रगुप्त मौर्य कौन था उसके बारे में पता है। मयूर पोषकों के में के ग्राम के मुखिया की पुत्र की पुत्री परिशिष्ट वर्णन और हेमचंद्र कृत था। विदेशी स्रोत में विलियम जोन्स ने सेंड्रोकोटस चंद्रगुप्त विलियम जोन्स ने सेंड्रोकोटस कहा था, एरियन तथा प्लूटार्कस ने एंड्रोकोटस कहा था, जस्टिन ने सेंड्रोकोटस और सिकंदर महान के भेंट का उल्लेख किया था। दक्षिण भारत की विजय का श्रेय था तमिल ग्रंथ अहनानूर और पूरा पुराना नूर से सूचित है। सिकंदर के साम्राज्य के पूर्वी भाग के शासक सेल्यूकस के आक्रमणकारी सेना को परास्त किया था।
उत्तर में हिमालय की श्रृंखला तक था, पश्चिम में हिंदू कुश तक था। मृत्यु के समय साम्राज्य की सीमा जो थी वो हिमा उत्तर में हिमालय की श्रृंखला तक थी, पश्चिम में हिंदू कुश तक थी, पूर्व में बंगाल की खाड़ी तक थी और दक्षिण में मैसूर तक थी। इसके साम्राज्य का विस्तार ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत आने वाले भारत से बड़ा था। बिंदुसार, यह इसका आर्म के नाम अमित्र केडीज था। यूनानी लेखकों के अनुसार सिंहसेन जनगण के अनुसार तक्षशिला के विद्रोह को दबाने के लिए पुत्र अशोक को भेजा था। स्ट्रोबो के अनुसार सीरिया के राजा एंटीयोकस के राजदूत डायमेकन का आगमन हुआ था। प्लिनी के अनुसार मिस्र की राजा मिस्र के राजा टामली द्वितीय और फिलाडेल्फस के राजदूत डायनोसियस का आगमन हुआ था। सीरिया का शासक एंटीयोकस को से तीन मांग की थी, मीठी मदिरा, सूखी अंजीर और दार्शनिक। अब सब कुछ हम बात करते हैं सम्राट अशोक के संबंध में कुछ तथ्य के बारे में। बौद्ध साक्ष्यों के अनुसार अशोक अपने पिता के शासनकाल के उपराजा थे। अवंती उज्जैनी का धर्म का प्रतिपादन किया था सम्राट अशोक ने। अशोक मगध का राजा बना लगभग सात दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व में। अशोक का राज्याभिषेक हुआ दो सौ उनहत्तर ईस्वी पूर्व में। अशोक पुराणों में अशोक का नाम अशोक वर्धन है। बौद्ध धर्म की तीसरी, तीसरी संगति का आयोजन हुआ सम्राट अशोक के शासनकाल में। निग्रोध द्वारा अशोक के बौद्ध धर्म के में दीक्षित दिए जाने का उल्लेख है दीपवंश महावंश में। और उपगुप्त द्वारा अशोक को धर्म बौद्ध धर्म में दीक्षित किए जाने का उल्लेख मिलता है दिव्या दिव्यावदान में। और अशोक दशराज जो दशरथ है बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। अब आते हैं सम्राट अशोक के बारे में कुछ बातचीत करते हैं। इसमें विभिन्न लेखों के एक समूह को आठ स्थानों से प्राप्त कर अधिक अधिकांशतः प्राकृत भाषा और ब्राह्मी लिपि में शिलालेख का जो थे। अशोक के अभिलेख जो थे ये थे शिलालेख, जिसमें विभिन्न लेखों का समूह और आठ स्थानों को प्राप्त अधिकृत प्राकृत भाषा और ब्राह्मी लिपि में था। अशोक के अभिलेख में गुहा लेख थे, स्तंभ लेख थे। स्तंभ लेख में, में भाब्रू वैराट स्तंभ लेख है। अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट कहा है। मिस्र तुरमाय तुरमय टामली फिलाडेल्फिया अली अलेक्सुंडर अलेक्जेंडर सीरिया और अतियोक्ति पांच मैत्रीपूर्ण संबंध वाले यवन राजा थे, जिसमें तेरहवां शिलालेख था। एपीरियस अलेक्सुंदर अलेक्जेंडर सीरिया अतियोक्ति एंटिक्यूस साइरिन मग मैसिडोनिया मकदूनिया अंतर अंतकीनी एंटीगोनस और गोनातस। कलिंग युद्ध अशोक के राज्यकाल की सबसे बड़ी घटना थी। विजेता अशोक था। स्रोत तेरहवां शिलालेख है। अशोक के राज्याभिषेक के आठ वर्ष के पश्चात दो सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था। प्रांत उत्तरापथ तक्षशिला और अतिवरटप उज्जैनी कलिंग तोशाली दक्षिणापंथ सुवर्णगिरी पांच पूर्वी और पाटलिपुत्रा था। सोहगौरा ताम्रपत्र अभिलेख गोरखपुर महास्थान अभिलेख बोंगरा बांग्लादेश अकाल के समय मन्नागार से मुफ्त अनाज का वितरण के बारे में इसमें मिलता है। न्यायालय धर्मशील देव देवनी न्यायालय कंटोकदस फौजदारी और गुप्तचर है। संस्था एक ही स्थान पर रहने वाला संचार प्रत्येक स्थान भ्रमण करने वाले थे। ये थे अभी तक के डिटेल। अब आगे के वीडियो के लिए आप बने रहें। धन्यवाद।